नमस्कार दोस्तों, sarla classes चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से मैं आप सभी को मेडिकल और Nursing से रिलेटेड सभी तरह के वीडियो उपलब्ध कराती हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। आज मेरा टॉपिक है anaemia. Anaemia जो ज्यादातर लेडीज है वो उस चीज को फेस करती है लाइफ में कभी ना कभी, चाहे वो प्रेगनेंसी के टाइम हो या नॉर्मल जब ब्लीडिंग ज्यादा होती है उस समय। तो आज मैं इसी के बारे में डिस्कस कर रही हूँ कि anaemia क्या है। जब haemoglobin की मात्रा इतनी कम हो जाती है कि वह जो हमारे फेफड़े हैं या लंग्स हैं उनसे पर्याप्त मात्रा में O2 को सप्लाई नहीं कर पाता है टिश्यूज तक या सेल्स तक, तो वो क्या कहलाता है, anaemia. यह स्थिति उस समय उत्पन्न होती है, उस समय पैदा होती है जब जो बोन मैरो है वो पर्याप्त मात्रा में मैच्योर सेल्स नहीं बना पाते हैं और उसी समय ही बहुत अधिक मात्रा में हीमोलाइसिस की प्रक्रिया चलते रहती है। ये दोनों एक दूसरे को एक दूसरे से तालमेल नहीं बैठा पाते हैं। बोन मैरो का बनना या बोन मैरो से मैच्योर सेल का बनना और हिम का टूटना, वो दोनों प्रक्रिया में मेल जोल नहीं हो पाया या तालमेल नहीं बैठ पाता है। उस वजह से ये क्षरण होता है या फिर haemoglobin का टूटना हो जाता है, तो ये दोनों में तालमेल नहीं बैठ पाता है। उसकी वजह से haemoglobin बहुत अधिक मात्रा में टूट जाता है और उतना haemoglobin नहीं बन पाता है। तो O2 की मात्रा को जितना सप्लाई करना चाहिए हमारे टिश्यूज तक, उतने haemoglobin की मात्रा कम हो जाती है, वही कहलाता है anaemia. तो सबसे फर्स्ट है आपका इम्पेयर्ड इरिथ्रोसाइट प्रोडक्शन, जिसमें कि डिफेक्टिव इरिथ्रोसाइट प्रोडक्शन भी इसको कहा जा सकता है। इसमें सबसे फर्स्ट है iron deficiency anaemia, megaloblastic anaemia और हाइपोप्लास्टिक anaemia. सेकंड है इंक्रीज्ड इरिथ्रोसाइट लॉस। इसमें क्या हो रहा है, इरिथ्रोसाइट का लॉस हो रहा है। तो इसके कारण कौन कौन से टाइप के anaemia हो सकते हैं? इसमें आएंगे आपके हीमोलाइटिक anaemia और नॉर्मोसाइटिक anaemia. ये इम्पेयर्ड इरिथ्रोसाइट लॉस के कारण से होते हैं। anaemia की वजह से बहुत सारे चेंजेस होते हैं या फिर बहुत सारे चेंजेस वो कर देता है ब्लड सेल की साइज में या फिर उसके कलर में। ये डिटेक्ट हो सकते हैं माइक्रोस्कोपिकली इसको हम देख सकते हैं कि anaemia के कलर में या anaemia से या टिश्यू के कलर में या उसके साइज में चेंजेस आ रहे हैं। जैसे कि आपने सिकल सेल anaemia में देखा होगा, जो ब्लड का या haemoglobin का ब्लड का जो आकार है वो चेंज हो जाता है, सिकल शेप का हो जाता है। तो वैसे ही ये क्या करते हैं, बहुत सारे चीजों में चेंजेस ला देते हैं, उसके कलर में, उसके साइज में, जो कि हम आराम से इसको देख सकते हैं, माइक्रोस्कोपिकली देख सकते हैं।
anaemia के साइन और सिम्टम्स भी haemoglobin की मात्रा पर ही डिपेंड करते हैं कि कितना बन रहा है और कितना इसका लॉस हो रहा है। तो इसमें साइन सिम्टम्स दिखाई देंगे आपको। टैकीकार्डिया। टैकीकार्डिया हो सकता है क्योंकि ब्लड उतनी मात्रा में सर्कुलेट नहीं हो पा रहा है जितनी आवश्यकता होगी, इसलिए टैकीकार्डिया हो सकता है। सेकेंड है पाल्पिटेशन। पाल्पिटेशन इस वजह से होगा कि जैसे कि एंजाइना पेक्टोरिस में हार्ट को ज्यादा वर्क करना पड़ेगा और ज्यादा वर्क करने के कारण जो पल्स रेट है या हार्ट रेट है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। ये दोनों वजह होते हैं anaemia में, या फिर आप इसको डिटेक्ट कर सकते हैं इस तरीके से, अगर ज्यादा पाल्पिटेशन हो रहा है या फिर टैकीकार्डिया आपको दिखाई दे रहा है तो आप पता कर सकते हैं कि आपको anaemia के लक्षण तो नहीं है। या फिर आप कलर देख करके अगर बहुत अधिक मात्रा में जो anaemia है या बहुत अधिक मात्रा में जो haemoglobin है उसमें अगर लॉस होगा, haemoglobin का लॉस होगा, जो ऑक्सीजन कैरी नहीं कर पा रहे हैं, तो आपके बॉडी कलर में चेंजेस आएगा। सबसे पहले आपकी आंखों में दिखाई दे सकता है, फिर उसके बाद आपके बॉडी में दिखाई दे सकता है, आपके नाखूनों में दिखाई दे सकता है। ये कलर से आप पता कर सकते हैं कि आपको anaemia है या नहीं है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको और अधिक जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आज के लिए धन्यवाद।